मैं आपके माध्यम से जो सिनेमा है वो समाज का आइना होता है हम लोग बड़े हुए हैं सिनेमा देखकर और काफी इंफुलेंस करता है साथ सिनेमा पिक्चर्स हमारी लाइफ में खासकर युवाओं की लाइफ में आज कल कुछ इस तरह की पिक्चरे आ रही है अगर आप कबीर से शुरू करें पुश्पा से शुरू करें और अभी एक अनिमल पिक्चर चल रही है मैं आपको कहनी पाऊंगी कि मेरे बेटी के साथ भी बहुत सारी बच्चियां थी जो कॉलेज में पढ़ती है सेकेंड इयर में पढ़ती है और इस मूवी में जिस तरह से वाइफ को ट्रीट करता है और लोग और समाज और पिक्चर भी उसको जस्टिफाई करते दिखा रही है ये बहुत ही सुचनिय विशे है दूसरा युवाओं पे सभापती जी बहुत सारे ऐसे एक्जामपल्स है कि इन पिक्चरों का इन वॉयलेंस का और गलत नेगिटिव रोल को हीरों की तरह पेश करने में हमारे आज के खासकर ग्यारवी और बारवी के बच्चे इनको रोल मॉडल मानने लगे है कई इस तरह की हिंसा हमें समाज में देखने को मिल रही है जो एक्जामपल और जो उधारन वो पिक्चरों से लेकर आते हैं तीसरा उच कोटी का इतिहास है पंजाब का हरी सिंग नलवा का उसमें एक गाना है कि फड़के गंडासी मारी अर्जन वैली में ये इतिहास को एक गैंगवार में दो परिवारों की नफरत की लडाई में जिसका बेटा अपने बाप के प्यार के लिए मरता हुआ या बिलक हतियार लेकर मारता है और कोई कानून कोई कानून कोई law and order उसको कोई सजा नहीं जाता है ये भी हम पिक्चर में justify कर रहा है जहां तक अर्जन वैली का सवाल है सभापती जी हरी सिंग नलवा जो कमांडर इन चीफ ते सिक फॉस के जिनोंने मुगलों के खिलाफ जिनोंने अ पाकिस्तान के गुज्रा से वो जब पूरा इंडिया हमारे एक साथ था और उन्होंने कई मुसल्मानों को 1947 में बचाने का काम किया था इस उच ओटी के इतिहास को आप एक गैंगवार में आप उस गाने को background में दिखा के जो हमारी धार्मे कास्ता को भी बहुत जैदा दर् सुस करवाता है गुरुगोबिन सिंग जी जो सिखों के दस्वें गुरु है वो जब मुगलों से लड़ाई लड़ रहे थे उन डाड़ी फोग एक डाड़ी फोग होता है जिसके तहट आप एक फोग सौंग के तहट अपनी फॉस को जोश जोश पैदा करते हैं सर मेरा एक पिक्चरों को बढ़ावा कैसे दे रहा है और किस तरह से ऐसी पिक्चरे पास होके आती है जो हमारे समाज के लिए बीमारी है ऐसी पिक्चरों का कोई भी स्थान हमारे समाज में नहीं होना चाहिए बहुत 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 बहुत